फाइनली गाइस जितने भी छात्रों ने UP scholarship के लिए फॉर्म को अप्लाई किया था तो फाइनली सभी स्टूडेंट बेसब्री से वेट कर रहे थे कि उनका स्कॉलरशिप का पैसा कब तक ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो फाइनली गाइस जैसा कि आपको पता होगा कि कल की डेट में कई ऐसे लाख स्टूडेंट थे जिनके खाते में स्कॉलरशिप का पैसा ट्रांसफ़र किया गया था, लेकिन गाइस कई ऐसे भी लाख स्टूडेंट हैं जिनके खाते में अभी तक पैसा नहीं आया है। अब गाइस पैसे न आने का सबसे बड़ा रीज़न क्या है, आखिर में आपका पैसा आ क्यों नहीं रहा है? और गाइस आज की डेट में, आज गाइस संडे है, आपको पता होगा कि संडे को पैसा नहीं आता है, लेकिन गाइस आज की डेट में भी पैसा आपका आने वाला है। मैं आपको इस वीडियो में लाइव प्रूफ बताऊंगा कि आखिर में ऐसे कौन से स्टूडेंट होंगे कि इनका पैसा आज की डेट में भी आने वाला है। सबसे पहले गाइस हम इस आर्टिकल को ध्यान से पढ़ लेते हैं कि आखिर में इसमें आपको क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई जा रही हैं, ताकि आपको और भी चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर पाऊँ। अब यहाँ पे गाइस क्या है, आपको बताया जा रहा है कि पी एफ एम एस की साइट दो दिन से चल नहीं रही है। पंद्रह से अठारह मार्च को जिनका पी एफ एम एस पर शो हो रहा था उनका पैसा खाते में ट्रांसफ़र हो रहे हैं। स्कॉलरशिप इकतीस मार्च तक आएगी, इसलिए जिनका भी अभी नहीं आया है S C S T general O B C minority परेशान न हो अभी। अब गाइस क्या होता है कि आप जब भी स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो गाइस आपका गवर्नमेंट की तरफ से तो पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, लेकिन गाइस क्या होता है कि आपका जो पैसा आता है आपके बैंक वाले ही जो टाइम लेते हैं, इसके वजह से आपका पैसे डिले होता है। अब गाइस मैं आपको एक चीज़ और शेयर करूंगा ताकि और भी आपको मैं सही से एक्सप्लेन कर पाऊँ, आपको समझ में आ सके। गाइस यहाँ पे कल की डेट में एक मैं आपको अमाउंट शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए इनका पैसा बयासी सौ रुपये यहाँ पे आया हुआ था और यहाँ पे एक चीज़ आप देख पाएंगे यहाँ पे कि टाइम इसका क्या है, बारह चौंतीस पी एम पर। मतलब गाइस कि यहाँ पे इनका जो पैसा कल की डेट में आया है बारह चौंतीस पी एम पी एम पर आया था। तो गाइस पैसा तो आ रहा है, लेकिन गाइस क्या होता है कि आपके खाते में पैसा नहीं आ रहा। ये डिपेंड करता है कि आपका बैंक कौन सा है और बैंक वाले कितना टाइम ले रहे हैं। गाइस अगर आप कोई भी चीज़ें ऑब्जर्व करते हो ना तो आपको कई बड़ी चीज़ें मिलती हैं। अब मैं एग्जाम्पल के लिए आपको एक और चीज़ दिखाऊंगा, एक कमेंट में आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए एक बच्चे यहाँ पे कमेंट कर रहे हैं कि बैंक ऑफ बड़ौदा में ही आ रहा है और सब बैंक में नहीं आ रहा है, क्या बात है। तो गाइस देखिए मैंने आपको बोला क्या, अगर आप कोई चीज़ें ऑब्जर्व करोगे तो आपको कई चीज़ें मिलती हैं। गाइस क्या होता है कि जब भी आपका पैसा गवर्नमेंट लगाती है तो आपके बैंक वाले दो से तीन दिनों का समय लेते हैं। तो आज की डेट में भी गाइस क्या होगा, अगर आपका पी एफ एम एस पे पेमेंट शो कर रहा था, कब शो कर रहा था, यहाँ पे गाइस डेट क्या था इसका, यहाँ पे देखिए यहाँ पे डेट क्या है पंद्रह से अठारह मार्च। लेकिन गाइस अगर आपका उन्नीस मार्च से लेकर बीस मार्च या फिर इक्कीस बाईस मार्च तक आपका पैसा शो कर रहा था पी एफ एम एस में। तो गाइस मोस्टली चांसेस है कि आज की डेट में आपका पैसा आएगा। तो गाइस आप अपने दिमाग में डाउट मत पालना, गाइस गवर्नमेंट की तरफ से पैसा नहीं लगाया जाएगा। आपके पैसे जो रुके हैं, मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि आखिर में आपके पैसे रुके हैं और आपको पता क्यों नहीं चल पा रहा है कि आपका पैसा रुका है और आपका गाइस पैसा आएगा भी आएगा। अब यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले दिखाई देता हूँ लाइव प्रूफ। अब गाइस यहाँ पे जब भी आप अपने पी एफ एम एस स्टेटस को चेक करने जाएंगे, एक बच्चे का यहाँ पे अमाउंट दो हज़ार रुपये करीबन भेजा गया था और यहाँ पे गाइस क्या इनका रिक्वेस्ट डेट है बीस मार्च यहाँ पे गाइस है, तो बीस मार्च है इनका रिक्वेस्ट डेट। ऐसे में इनका पैसा नहीं आया होगा, तो मोस्टली चांस है गाइस कि आज की डेट में आपका पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाए। गाइस आपको पहले पी एफ एम एस में चेक करना है कि पी एफ एम एस में गवर्नमेंट ने आपके खाते में पैसा ट्रांसफर किया है कि अभी तक नहीं किया है। अगर गवर्नमेंट ने ट्रांसफर कर दिया है तो गाइस आपको बेशक है कि आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, आपके बैंक वाले ही टाइम ले रहे हैं गाइस। मैं आपको बस इतना ही समझाना चाह रहा हूं, क्योंकि आपके जो ट्रांजैक्शन हो रहे गवर्नमेंट की तरफ से भारी मात्रा में हो रहे हैं। अगर गाइस मान लीजिए आपका बैंक का बड़ौदा है तो डेफिनेटली गाइस क्या होता है कि आपके खाते में पैसे जल्दी आ सकते हैं, या फिर गाइस कल की डेट में A P B S Aadhaar payment based system के माध्यम से कई लाख स्टूडेंट का पैसा भेजा गया था। अब गाइस बात करते हैं आखिर में ऐसे कौन से स्टूडेंट होंगे किनका पैसा कल की डेट में आएगा। कल गाइस आपका मंडे है तो कल भारी मात्रा में स्कॉलरशिप आएगा, इसीलिए गाइस हम बोल सकते हैं कि आपका पैसा कल की डेट में भारी मात्रा में आएगा। लेकिन जो पैसे रुके हैं आज के डेट में ही आएंगे, सिर्फ इनका ही पैसा आज की डेट में आने वाला है। अब गाइस आपको अपना पी एफ एम स्टेटस कहाँ से चेक करना है, कैसे चेक करना है कि आपका पेमेंट आया है कि नहीं आया है, इसके लिए गाइस आप गूगल पे सर्च करेंगे C M help dot in. जैसे आप C M help dot in search करते हैं, सी एम हेल्प की ऑफिशियल वेबसाइट पे क्लिक कर दें। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आप होम पेज पे आ जाएंगे। होम पेज पे जस्ट आउट आने के बाद आपको नीचे आना होगा। अब यहाँ पे गाइस आप देख पाएंगे यहाँ पे क्या है, UP scholarship status दो हज़ार तेईस चौबीस, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपके सामने ऐसा एड्स आ जाएगा, आपको नीचे आना होगा। नीचे यहाँ पे आने के बाद गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे यहाँ पे क्या है, scholarship status on P F M S for all, आपको सिंपल में यहाँ पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हैं ना गाइस, आपके सामने पी एफ एम एस की साइट ओपन हो जाएगी, जहाँ पे आपको बैंक का नेम डालना होगा। मैं आपको पहले दिखा रहा हूँ सब कुछ लाइव प्रूफ, तो गाइस थोड़ा पेशेंस रख लो, वेट कर लो ताकि आपको पता चल पाए सही चीज़ें। अब गाइस यहाँ पे क्या करना है, आपको अपना बैंक का नेम डालना होगा, इंटर अकाउंट नंबर डालना होगा जो अपने बैंक स्कॉलरशिप फॉर्म भरते समय दिया था। अब यहाँ पे भी आपको कंफर्म कर लेना है। अब गाइस यहाँ पे कैप्चा फिलअप कर लेना होगा। जस्ट आउट आप नीचे यहाँ पे आएंगे, आपको send O T P to registration number पे क्लिक करना होगा। गाइस यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पे एक ओ टी पी आ जाएगा, जहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। इसके बाद गाइस आपका पी एफ एम एस का पेमेंट स्टेटस आ जाएगा। वहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं कि आपका वैलिडेशन जो स्टेटस है, वैलिडेशन यहाँ पे देखिए आपका वैलिडेशन कब तक हुआ है, ये है गाइस वैलिडेशन स्टेटस। इसको होना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपका रिजेक्ट हो जाता है तो आपके बैंक में कोई ना कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपका रिजेक्ट हुआ है। अगर आपका वैलिडेशन शो कर रहा है तो गाइस आपका पैसा एक से दो तीन दिनों के अंदर तक आ जाएगा, तो आपको थोड़ा सा गाइस वेट करना होगा। तो आज के लिए इतना ही। चैनल पे नए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और गाइस बेल आइकन को प्रेस भी कर लेना। Bye bye, take care. और गाइस आप इसको ऑब्जर्व करके पढ़ लेना कि पेमेंट यहाँ पे पेंडिंग क्यों होता है, क्या रीजन है। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले। Bye bye.